होता है बड़ा दुख जब छूटती है ट्रेन, इसीलिए हम सीखेंगे क्या होता है Cell Membrane. जी हाँ साथियों, जैसा कि आप जानते हो क्लास नाइन्थ के biology का पहला चैप्टर है The Fundamental Unit Of Life. तो उसमें हम बेसिकली सेल के बारे में पढ़ते थे और वो जो सेल होता है, सेल का ही एक भाग होता है Cell Membrane. अब ये क्या होता है, कैसे होता है, क्या काम करता है, इसी के बारे में समझेंगे। तो देखिए, ये जो Cell Membrane होता है इसको हम कोशिका झिल्ली भी कहते हैं, क्योंकि ये कोशिका यानी कि सेल के लिए एक झिल्ली की तरह काम करता है। कैसे करता है उसको जानेंगे। लेकिन ये जो Cell Membrane होता है इसका दूसरा नाम होता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन और तीसरा नाम होता है प्लाज्मा लेमा। अब ये जो Cell Membrane होता है ये होता है बाउंड्री ऑफ सेल, यानी कि जो सेल होती है, देखिए सेल कुछ इस तरीके से दिखाई देती है। अब ये जो सेल के किनारे किनारे वाली बाउंड्री होती है वही होती है ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन यानी कि Cell Membrane. अब ये बाउंड्री ऑफ सेल होती है which separate cytoplasm from surrounding, यानी कि ये सेपरेट करता है साइटोप्लाज्म को सराउंडिंग से, यानी कि वातावरण के बा-, मतलब बाहरी वातावरण से। अब देखिए, ये जो सेल होती है, सेल के अंदर वाला भाग, ये जो पनिया पनिया होता है उसको हम साइटोप्लाज्म कहते हैं। अब ये अंदर जो साइटोप्लाज्म है इसी को ही ये सेपरेट करके रखे रहता है, अ, एक्सटर्नल मतलब बाहरी वातावरण से। अब क्यों रखे रहता है? अब देखिए, जैसे भैया हम लोग कपड़ा पहने रहते हैं ताकि हम बाहरी वातावरण से बचे रहें, पता लगा इसे जा रहे हैं कोनो थूक उक दिया तो शरीर ही पाक गिर जाएगा, लेकिन कपड़ा रहेगा तो बचा लेगा। लू चल रही है, गरम गरम हवा आ रही है तो पूरा शरीर पर लगेगा, लेकिन कपड़ा रहेगा बचा लेगा। तो वैसे ये भी क्या करता है, अ, अ, Cell Membrane, ये भी हमारे सेल के अंदर जो साइटोप्लाज्म है उसको बाहरी वातावरण से बचा के रखता है ताकि इसको कोई हार्म ना पहुंच पाए। साइटोप्लाज्म को, साइटोप्लाज्म कहाँ होता है? तो ये हमारे सेल के अंदर ही होता है। अब देखिए, ये जो Cell Membrane होता है ये लिविंग होता है, यानी कि इसमें जान होती है। यह जो Cell Membrane होता है ये प्रेजेंट होता है बोथ एनिमल एंड प्लांट। देखिए भैया, प्लांट हो चाहे एनिमल हो, ये Cell Membrane दोनों में पाया जाता है। अब देखिए, ये जो Cell Membrane होता है ना, ये आउटर कवरिंग होती है in animal but not in plant. मतलब, मतलब कि ये है, जैसे कि ये जो सेल है, मान लीजिए एनिमल की सेल है। अब एनिमल की जो सेल होती है ना, उसकी जो सबसे बाहरी बाउंड्री होती है उसी को हम Cell Membrane कहते हैं। लेकिन प्लांट में जो सबसे बाहरी बाहरी बाउंड्री होती है वो Cell Membrane नहीं होती। देखिए, ये एनिमल सेल है, ये प्लांट सेल है। तो एनिमल सेल में जो सबसे बा-, बाहरी वाली बाउंड्री होती है वो Cell Membrane होती है, और प्लांट सेल में जो सबसे बाहरी बाउंड्री होती है वो सेल वॉल होती है। यानी कि जो सबसे बाहरी बाउंड्री रहती है उसको हम सेल वॉल कहते हैं। अब ये जो सेल वॉल होती है उसी के ही निचवा Cell Membrane प्रेजेंट होती है। तो देखिए, यहाँ पर जो प्लांट है, प्लांट में सबसे बाहरी बाउंड्री Cell Membrane नहीं है, ले, लेकिन मतलब प्लांट में सबसे बाहरी बाउंड्री कौन है? सेल वॉल है। सेल वॉल के ही नीचे Cell Membrane होती है। लेकिन ह-, जो एनिमल सेल है उसमें सेल वॉल नहीं होता, इसीलिए एनिमल में सबसे बाहरी बाउंड्री Cell Membrane होती है। हम लोग में सेल वॉल नहीं पाया जाता, एनिमल प्लांट में पाया जाता है।
अब देखिए ये जो cell membrane होती है it is made up of protein lipids, protein और लिपिड से बना रहता है। It is selectively permeable. देखिए सेलेक्टिवली परमिएबल का मतलब समझ जाइए, सेलेक्टिवली परमिएबल होता है ये हमारा cell membrane. सेलेक्टिवली परमिएबल का मतलब ये होता है कि ये सेलेक्टिव चीज़ को ही सेल के अंदर आने देता है, सेलेक्टिव चीज़ को ही सेल के बाहर जाने देता है। यानी कि अच्छौका चीज़ों को अंदर आने देगा सेल के और गंदौका चीज़ों को बाहर जाने देगा। मतलब मतलब देखिए ये सेल है, अब मान लीजिए सेल के अंदर प्रोटीन की ज़रूरत है तो ये जो cell membrane है ये प्रोटीन को अंदर आने देगा सेल के। लेकिन मान लीजिए अंदर कोनो ऐसा खराब चीज़ है जो कि सेल के लिए हानिकारक है तो खराब का चीज़ को बाहर जाने देगा, यानी कि सेलेक्टिव चीज़ को अंदर आने देगा, सेलेक्टिव चीज़ को बाहर जाने देगा। तो इस तरीके से कुछ काम करता है, इसलिए इसको हम सेलेक्टिवली परमिएबल कहते हैं, यानी कि अच्छा का चीज़ों को अंदर आने देगा सेल के, गंदों का चीज़ों को बाहर जाने देता है। अब ये जो cell membrane होता है it is flexible, यानी कि फ्लेक्सिबल होता है, मुड़ उड़ भी सकता है, थिन होता है, पतला होता है, और ये इलास्टिक होता है, यानी कि लचीला होता है। लचीला मतलब ऐसे ऐसे मतलब कर सकता है, डांस वांस भी कर सकता है, ऋतिक रोशन की तरह होता है ये cell membrane वहाँ। तो cell membrane कुछ इस तरीके से काम करता है, एक बार रिवाइज कर लीजिए। देखिए cell membrane क्या होता है, ये साइटोप्लाज्म को बाहरी वातावरण से बचा कर रखता है। इसको हम सेल प्लाज्मा मेम्ब्रेन और प्लाज्मा लेमा भी कहते हैं। ये जो cell membrane होता है ये लिविंग होता है। ये जो cell membrane होता है प्लांट एनिमल दोनों में पाया जाता है। यह जो cell membrane होता है आउटर कवरिंग होता है, मतलब सबसे बाहरी वाली लेयर होती है एनिमल सेल में, लेकिन प्लांट में नहीं होता। प्लांट में सबसे बाहरी लेयर होती है, अ, सेल वॉल, और सेल वॉल के ही नीचे होता है क्या, cell membrane. ठीक है, तो प्लांट में सबसे बाहरी लेयर सेल वॉल, उसके नीचे cell membrane होता है। अब ये जो, अब ये जो cell membrane होता है ये बना रहता है प्रोटीन से, लिपिड से बना रहता है। और ये जो cell membrane होता है ये सेलेक्टिवली परमिएबल है, यानी कि अच्छे चीज़ को अंदर आने देगा, गंदे चीज़ को बाहर जाने देगा। ये जो cell membrane है ये फ्लेक्सिबल होता है, थिन होता है और इलास्टिक होता है। तो कुछ इस तरीके से काम करता है हमारा cell membrane. I hope आपको समझ में आया होगा। तो यहाँ पर होती है वीडियो एंड। तो देखिए वीडियो खत्म होती है और ये जो वीडियो है इसको आप तीन लोग के पास शेयर करिएगा और उनसे कहिएगा वो तीन लोग के पास शेयर करें, ताकि सब लोग को ये ज्ञान धीरे धीरे बट पाए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।